हेलो व्यूअर्स, हम अपने दैनिक जीवन में होने वाली कुछ घटनाओं पर विचार करते हैं। क्या होता है जब गर्मियों में कमरे के ताप पर दूध को खुला छोड़ दें, लोहे से बनी वस्तुओं को आर्द्र वायुमंडल में खुला छोड़ दें, अंगूर का किण्वन हो जाए, भोजन को पकाया जाए, हमारा शरीर भोजन को पचा ले, हम सांस लें। हम जानते हैं कि कमरे के ताप पर दूध जम जाएगा तथा गर्म करने पर फट जाएगा, लोहे की वस्तुओं पर जंग लग जाएगी, अंगूर के किण्वन होने पर उसका स्वाद बदल जाएगा, भोजन पककर नर्म या मुलायम हो जाएगा, भोजन का पाचन तथा श्वसन में गैसों का आदान प्रदान हो जाएगा। हम देखते हैं कि प्रत्येक परिस्थिति में वस्तुओं में कोई ना कोई परिवर्तन हुआ है। ये सभी रासायनिक परिवर्तन के कारण हुआ है। रासायनिक परिवर्तन क्या होते हैं ये पढ़ेंगे हम क्लास टेन चैप्टर वन रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण अर्थात Chemical Reaction and Equations में। इस चैप्टर में हम जिन टॉपिक्स को कवर करेंगे वो है पदार्थ में परिवर्तन, चेंज इन सब्सटेंस, रासायनिक समीकरण, केमिकल इक्वेशंस, रासायनिक समीकरण संतुलित करना, बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशंस, रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस, उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रियाओं का प्रभाव अर्थात इफेक्ट्स ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि पदार्थ में परिवर्तन क्या होते हैं। किसी भी नए पदार्थ का निर्माण तब होता है जब एक पदार्थ दूसरे पदार्थ में बदलता है या उसकी एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन होता है। पदार्थ में परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, भौतिक परिवर्तन फिजिकल चेंज, रासायनिक परिवर्तन केमिकल चेंज। आइए भौतिक परिवर्तन के बारे में जानते हैं। ऐसे परिवर्तन में पदार्थ की भौतिक अवस्था तो परिवर्तित होती है, किंतु उसके अणु की रासायनिक संरचना एवं गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे जल का अणुसूत्र H2O है। जब जल की भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है, अर्थात जब जल ठोस, द्रव तथा गैस में परिवर्तित होता है, तो हम देखते हैं कि जल की भौतिक अवस्था तो परिवर्तित होती है, लेकिन उसकी प्रत्येक अवस्था में जल का अणुसूत्र H2O समान ही रहता है। अतः पदार्थों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें उनकी भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता है, किंतु पदार्थों के रासायनिक संगठन एवं रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे सोने का पिघलना, कांच का टूटना, शक्कर का पानी में घुलना, लोहे का चुंबक में बदलना, संघनन, आसवन, ऊर्ध्वपातन। आइए भौतिक परिवर्तनों के गुणों के बारे में भी जानते हैं।
भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक गुणों जैसे कि आयतन, अवस्था, ताप, घनत्व, रंग आदि में परिवर्तन होता है। पदार्थ के रासायनिक संगठन तथा रासायनिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता। ये परिवर्तन उत्क्रमणीय होते हैं, अर्थात पदार्थ को उसके पहले वाली अवस्था में वापस लाया जा सकता है, जैसे भाप व बर्फ को पुनः जल में परिवर्तित किया जा सकता है। ये परिवर्तन अस्थायी होते हैं। रासायनिक परिवर्तन, इसमें बनने वाले नए पदार्थ की अणु की रासायनिक संरचना एवं गुण मूल पदार्थ से पूर्णतः भिन्न होते हैं। जैसे जब खाने का सोडा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से क्रिया करता है तो लवण, जल व कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करता है। इसमें बनने वाला लवण, जल, कार्बन डाइऑक्साइड खाने के सोडे से पूर्णतः भिन्न है। यदि लवण की पुनः कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करवाई जाए तो वापस से खाने का सोडा व अम्ल प्राप्त नहीं किया जा सकता। अतः पदार्थों में होने वाला वह परिवर्तन जिसमें नया पदार्थ प्राप्त होता है जो रासायनिक संगठन एवं रासायनिक गुणों में मूल पदार्थ से पूर्णतः भिन्न होता है, रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे कोयले का जलना, लोहे पर जंग लगना, दूध से दही बनना, अवक्षेपण, दहन, किण्वन। रासायनिक परिवर्तन के गुण निम्न हैं। रासायनिक परिवर्तन से जो नए पदार्थ बनते हैं वे मूल पदार्थ से रासायनिक गुणों तथा संगठन में भिन्न होते हैं। यह परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होते हैं। इनमें होने वाला परिवर्तन स्थायी होता है। इस परिवर्तन में पदार्थों के भौतिक व रासायनिक गुण बदल जाते हैं। इनके आधार पर यह कहा जा सकता है कि किसी पदार्थ में रासायनिक अभिक्रिया हुई है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि वास्तव में रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है, हम कैसे जान सकते हैं कि कोई रासायनिक अभिक्रिया हुई है। ये जानने के लिए आइए कुछ क्रियाकलाप करते हैं। जब हम मैग्नीशियम रिबन का बर्नर की सहायता से दहन कराते हैं तो चमकदार श्वेत लौ के साथ उसका दहन होने लगता है। दहन से उत्पन्न राख को एक वॉच ग्लास में एकत्र कर लेते हैं। हम देखते हैं कि जब मैग्नीशियम रिबन का दहन होता है तो वह श्वेत चूर्ण में परिवर्तित हो जाता है। यह मैग्नीशियम ऑक्साइड का चूर्ण है जो वायु में उपस्थित ऑक्सीजन तथा मैग्नीशियम के बीच होने वाली अभिक्रिया से बना है।
अब एक परख नली में लेड नाइट्रेट व पोटेशियम आयोडाइड का जलीय विलयन लेते हैं, जो कि एक रंगहीन विलयन है, तथा उन्हें आपस में मिलाते हैं। हम देखते हैं कि उनके रंग में परिवर्तन होता है तथा साथ में लेड आयोडाइड का अवक्षेप प्राप्त होता है। एक फ्लास्क में जब दानेदार जिंक लेकर उसमें तनु हाइड्रोक्लोरिक या तनु सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाया जाता है तो जिंक के दानों के आसपास कुछ बुलबुले निकलते दिखाई देते हैं। ये बुलबुले हाइड्रोजन गैस के हैं तथा जब फ्लास्क को स्पर्श किया जाता है तो यह गर्म महसूस होता है, अर्थात इसके तापमान में परिवर्तन हो जाता है। विभिन्न प्रयोगों में हम देखते हैं कि किसी की अवस्था में परिवर्तन, किसी में रंग में परिवर्तन, गैस का निकास या उत्सर्जन और किसी के तापमान में परिवर्तन हो जाता है। अतः इन प्रेक्षणों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि इनमें रासायनिक अभिक्रिया हुई है। जब कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है और उसे बताना पड़े तो कैसे बताएंगे? कुछ इस प्रकार। जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में मैग्नीशियम रिबन का दहन कराया जाता है तब यह मैग्नीशियम ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। जब हम किसी भी रासायनिक अभिक्रिया का विवरण वाक्य के रूप में देते हैं तो यह बहुत लंबा हो जाता है, लिखने और पढ़ने वाले दोनों ही बोर हो जाते हैं, इसलिए इन्हें संक्षिप्त रूप में लिखा जाता है। रासायनिक समीकरण को दो प्रकार से लिखा जाता है, शब्द समीकरण और रासायनिक सूत्र समीकरण। शब्द समीकरण लिखने के लिए शब्दों का उपयोग किया जाता है। यह समीकरण लिखने की सबसे सरलतम विधि है, जैसे magnesium plus oxygen magnesium oxide. रासायनिक सूत्र समीकरण को उनके रासायनिक सूत्र का उपयोग करके लिखा जाता है, जैसे मैग्नीशियम के लिए Mg, oxygen के लिए O2 तथा मैग्नीशियम ऑक्साइड के लिए MgO लिखा जाता है। संतुलित रासायनिक समीकरण वह रासायनिक समीकरण जिसमें विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की संख्या अभिकारक व उत्पाद दोनों पक्षों में समान होती है, संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। जैसे उपरोक्त अभिक्रिया में बाईं तरफ तथा दाईं तरफ आयरन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या समान है, अतः यह एक संतुलित रासायनिक समीकरण है।
इस चैप्टर में हम विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। संयोजन अभिक्रिया, जैसा नाम से पता चल रहा है, संयोजन अर्थात जुड़ना। तो दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। वियोजन अभिक्रिया, वियोजन अर्थात टूटना या अपघटन होना। एकल अभिकर्मक टूटकर छोटे-छोटे उत्पाद बनाते हैं। विस्थापन अभिक्रिया, विस्थापन अर्थात हटाना या अलग करना। किसी यौगिक के तत्व को दूसरे तत्व द्वारा हटा देना अर्थात विस्थापित कर देना। द्विविस्थापन, द्वि यानी दो अर्थात दो बार विस्थापन। दो अभिकारकों के बीच तत्वों या आयनों का आदान प्रदान होना। उपचयन एवं अपचयन, उपचयन अर्थात ऑक्सीजन में बढ़ोतरी और हाइड्रोजन में कमी। अपचयन अर्थात ऑक्सीजन की कमी और हाइड्रोजन में वृद्धि। अगर ये दोनों किसी एक ही अभिक्रिया में हो रहे हों तो उन्हें सम्मिलित रूप से उपचयन अपचयन अभिक्रिया या रेडॉक्स अभिक्रिया कहा जाता है। इन अभिक्रियाओं के अलावा ऊष्माक्षेपी जिसमें ऊष्मा का उत्सर्जन या निकास होता है, ऊष्माशोषी जिसमें ऊष्मा अवशोषित की जाती है, अवक्षेपण अर्थात जिसमें अवक्षेप का निर्माण होता है। दैनिक जीवन में उपचयन अभिक्रियाओं का प्रभाव। संक्षारण, जब कोई धातु अपने आसपास की नमी, ऑक्सीजन या अम्ल के संपर्क में आने से संक्षारित अर्थात उसका क्षय होने लगता है, संक्षारण कहलाता है। विकृत गंधिता, वसायुक्त या तेलीय पदार्थ जब ऑक्सीजन से क्रिया कर लेते हैं तो उनका ऑक्सीकरण होने के कारण उनके स्वाद व गंध में परिवर्तन आ जाता है, विकृत गंधिता कहलाती है।